मैंने सीखा है समुद्र से जीने का सलीका, चुपचाप से रहना और अपने मौज में बहना। तो good evening lovely students, this is Moin, welcome to this channel. Today topic is what is analog and digital and hybrid computer. ये डीसीए का फर्स्ट सेमेस्टर फंडामेंटल of computer पढ़ रहे हैं। उसके, अ, में आपका ये कौन सा नंबर का क्वेश्चन है, टेन नंबर का क्वेश्चन है। तो जो अभी अपन ने आपने वीडियो देखी होगी क्वेश्चन नंबर नाइन की, और क्लास नंबर आपने शायद बारहवां देखा होगा, बारह नंबर की क्लास देखी होगी, वो आपने देखा होगा उद्देश्य के आधार पर, मीन्स पर्पस के आधार पर आपने कंप्यूटरों का वहाँ पर डिवाइडेंट मतलब वर्गीकरण देखा होगा। ये आपके कार्य के आधार पर कंप्यूटरों का वर्गीकरण यहाँ पर पढ़ेंगे अपन, ठीक है। तो चलिए अपन आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले आपको एक कंप्यूटर दिखाना चाहते हैं। ये कंप्यूटर देखिए, ये आपका एनालॉग कंप्यूटर है। कौन सा कंप्यूटर है ये? एनालॉग कंप्यूटर है। चलिए एनालॉग कंप्यूटर के बारे में पढ़ लेते हैं, जान लेते हैं क्या होता है एनालॉग कंप्यूटर। तो एनालॉग कंप्यूटर उपकरणों, एनालॉग कंप्यूटर उपकरणों और का एक वर्ग, ठीक है, जिसमें निरंतर परिवर्तनशील भौतिक मात्राएं, याद रखते जाइएगा, भौतिक मात्राएं जैसे विद्युत, अ, विद्युत क्षमता, अ, द्रव का दबाव या क्रा-, अ, यांत्रिक गति को हल किए जाने वाली जो समस्याएं होती हैं, समस्याओं में संबंधित मात्राओं के अनुरूप दर्शाया जाता है। मीन्स एनालॉग जो सिस्टम होता है, एनालॉग कंप्यूटर, ये आपकी भौतिक मात्राएं जैसे विद्युत का दाब, ताप, है ना, यांत्रिक किसी की गति, है ना, ये सब मेज़र करता है कौन? Analog computer. Analog system को, एनालॉग सिस्टम को प्रारंभिक स्थितियों के अनुसार स्थापित, अ, किया जाता है और फिर स्वतंत्र रूप से बदलने की अनुमति दी जाती है। समस्या का उत्तर एनालॉग मॉडल के चारों चरों को मापकर प्राप्त किया जाता है। देखिए दो होते हैं, एक आपका होता है अचर, एक होता है चर, ठीक। अचर एक होता, अचर होता है, एक होता है चर होता है, ठीक है, अ, ये आप जानते होंगे। उसके बाद शुरू की जाती है, है ना। शुरुआत एनालॉग कंप्यूटर विशेष प्रायोजन मशीन थी। प्रायोजन मतलब एक जो कंप्यूटर थी शुरुआत में जो एनालॉग था, प्रायोजन मतलब उद्देश्य, उद्देश्य की एक मशीन थी, विशेष उद्देश्य की मशीन थी बस, ठीक। उदाहरण के लिए अठारह सौ तिहत्तर में विलियम थॉमस, कौन है ये? विलियम थॉमस अठारह सौ तिहत्तर में, जिसे बाद में लॉर्ड केल्विन के नाम से जाना जाता था। आपने देखा केल्विन ताप का अ, सही मात्रा के शायद, है ना, ताप का सही मात्रा की है केल्विन। तो ये लॉर्ड ने केल्विन ताप के मापने के लिए एक मशीन बनाई थी, है ना, उसे अपन, अ, केल्विन में अपन इसमें सी देते हैं, द्वारा विकसित किया, किया। इसी तर्ज पर ए ए माइकलस और एस डब्ल्यू स्ट्रेटन, स्ट्रेटन ने उन्नीस सौ अंठानवे में अस्सी घटकों वाला एक हार्मोनिक विश्लेषक बनाया। इनमें से प्रत्येक एक साइनसोइड, साइनसोइडल गति उत्पन्न करने में सक्षम था, जिसमें, जिसे लीवर पर एक आधार के समायोजन द्वारा निरंतर, अ, कर, कारकों द्वारा गुणा किया जाता, किया जा सकता था। परिणाम प्राप्त करने के लिए घटकों को स्प्रिंग के माध्यम से जोड़ा गया, गया था। आधुनिक एनालॉग कंप्यूटरों के विकास में एक और मील का पत्थर उन्नीस सौ तीस के दशक की शुरुआत में एक अमेरिकी इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियर वनेवर बुश, ठीक है, वनेवर बुश और उनके सहयोगियों द्वारा डिफरेंशियल एनालाइजर का आविष्कार था। यह एनालाइजर था। एनालाइजर समझते हो, स्टेबलाइजर क्या करता है, ताप तो मेजर करता है, ज़्यादा आगे कम कर देता है, कम हो गया तो ज़्यादा कर देता है, मेजर करता है। यह मशीन जो अंतर समीकरण को हल करने के लिए मैकेनिकल इंटीग्रेटर्स परिवर्तनीय गति के गियर का उपयोग करती थी, ठीक है, अब करती थी। अपनी तरह का पहला व्यवहारिक और विश्वसनीय उपकरण था। ये कैसा था? व्यवहारिक और विश्वसनीय उपकरण था। बीसवीं सदी के मध्य में विकसित इलेक्ट्रॉनिक एनालॉग कंप्यूटर संभवतः अंतर वोल्टेज में हेरफेर करके संचालित होते थे, ठीक है, इसको अपन स्टेबलाइजर करते यूज़ करते थे। उनका मूल घटक एवं परिचालन एम्पलीफायर था, एक उपकरण जिसका आउटपुट करंट इन इसके इनपुट संभावित अंतरण अंतर के समानुपाती होता था। इस आउटपुट करंट को उपयुक्त घटकों के माध्यम से प्रभावित करके आगे संभावित अंतर प्राप्त किए जाते थे, ठीक, अंतर प्राप्त किए गए और उन पर व्युत्क्रम योग, व्युत्क्रम मतलब कि बटे वाला जो अपॉन वाला, ठीक है, योग मतलब कि आपका एडिशन, विभेदन और एकीकरण सहित मतलब भाग और गुणा सही कई प्रकार के गणितीय संचालन किए जा सकते हैं। एक विशिष्ट इलेक्ट्रॉनिक एनालॉग कंप्यूटर में कई प्रकार के एम्पलीफायर शामिल होते हैं जिन्हें गणितीय अभिव्यक्ति बनाने के लिए जोड़ा जा सकता है। एनालॉग कंप्यूटर गतिशील प्रणालियों का अनुकरण करने के लिए विशेष रूप से उपयुक्त थे। ऐसे सिमुलेशन वास्तविक समय में या बहुत त्वरित दरों पर आयोजित किए जा सकते हैं, जिससे परिवर्तन चर के साथ बार-बार प्रयोग की करने की अनुमति मिलती है। इस इनका व्यापक रूप से विमान, परमाणु ऊर्जा संयंत्रों और औद्योगिक रासायनिक प्रक्रियाओं के सिमुलेशन में उपयोग किया गया था। अन्य प्रमुख उपयोगों में हाइड्रोलिक नेटवर्क, ठीक है, हाइड्रोलिक नेटवर्क में भी इसका यूज़ किया गया था। उदाहरण के लिए जैसे कि सीवर की प्रणाली माध्यम से तरल पदार्थों का प्रवाह और इलेक्ट्रॉनिक्स नेटवर्क, उदाहरण के लिए लंबी दूरी के सर्किट का प्रदर्शन का विश्लेषण शामिल है। 1970 के दशक तक एनालॉग कंप्यूटरों का स्थान तेज़, अधिक शक्तिशाली digital कंप्यूटरों ने ले लिया। जो कंप्यूटर था एनालॉग, उसका कंप्यूटर तेज़ और स्थान तेज़ कंप्यूटर जो digital कंप्यूटर हैं जो आजकल आप जो यूज़ कर रहे हैं, उन्होंने इसका स्थान ले लिया। तो आपको समझ में आया पहले जो कंप्यूटर थे वो कैसे थे, जो गुणा भाग ये सब कर लेते थे, पर उनकी जो स्पीड थी, मतलब जो मेज़र में था उनका एम्पलीफायर मापने का काम था कि आपका कितना ताप आ रहा है, कितना आ, आपका प्रेशर लग रहा है, कितनी गति है, ये मतलब ये मापते थे, तापते थे। ठीक है, जैसे कि ताप है, सबको ये आपका हाइड्रोलिक नेटवर्क होता है। हाइड्रोलिक जैसे कि प्रेशर वजन करता है, हाइड्रोलिक जानते हो, ऊपर से नट बनाते हैं या लोहे का कुछ बनाते हैं तब वहाँ पर एक मशीन गिरती है, हाइड्रोलिक प्रेशर होता है वो, ठीक है। उस पर जैसे कि इन्होंने दिया है उदाहरण के लिए सीवर प्रणाली के माध्यम से तरल पदार्थों का प्रवाह। जो सीवर प्रणाली, जो सीवर लगे होते हैं, जो गटर लगे होते हैं, उनको सीवर कहा जाता है। उनके माध्यम से जो तरल पदार्थ का जो प्रवाह है वो कितना तेज हो रहा है, वो इन नेटवर्कों, इस कंप्यूटर के द्वारा आप पता लगा सकते हैं, क्योंकि ये गति भी मापता है। अब आता है आपका दूसरा कंप्यूटर, जिसके बाद इन्होंने कहा कि ये digital कंप्यूटर आने के बाद थोड़े कम हो गए। तो ये digital कंप्यूटर के बारे में अपन पढ़ते हैं। पहले इसका चित्र देख लो, चित्र कहाँ पे है इसका, ये रहा, इसको देखो, चित्र देखो क्या है, ये है इसका चित्र, इसको बोलते हैं आप क्या, digital कंप्यूटर। ठीक है, चलो इसके बारे में अब थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। तो digital कंप्यूटर एक मशीन या उपकरण है जो किसी भी प्रकार की जानकारी को प्रोसेस करने में मदद करता है। ये वे उपकरण हैं जिनके माध्यम से हम एक कुछ इनपुट प्रदान करते हैं और एक सेकंड के भीतर इनका आउटपुट भी प्राप्त करते हैं। आपने इनपुट दिया, एक मिनट के अंदर आउटपुट ले लो। डिवाइस में आंतरिक रूप से संचालित होने वाले ऑपरेशन जैसे कि बाइनरी नंबर सिस्टम का उपयोग करके होते हैं, क्योंकि कंप्यूटर केवल अंक यानी ज़ीरो और एक ही समझता है। जब आपको कई दिनों से मैं समझा रहा हूँ कि कंप्यूटर जो है वो सिर्फ बाइनरी नंबर या बाइनरी डिजिट को ही समझता है, आपकी लैंग्वेज या अल्फ़ाबेट को नहीं समझता है। digital कंप्यूटर उपकरणों का एक वर्ग जो जानकारी को अलग-अलग रूप से संसाधित करके समस्याओं को हल करने में सक्षम है। यह छोटा, यह डेटा यह डेटा पर काम करता है जिसमें परिणाम, अक्षर या प्रतीक शामिल हैं जो बाइनरी कोड में व्यक्त किए जाते हैं। जैसे आपने अक्षर डाउनलोड, अक्षर प्रेस किया, आपने कोई की प्रेस की, कोई आपने साइन प्रेस किया, प्रतीक, आपने परिमाण प्रेस किया, है ना। तो ये क्या समझता है, ये बाइनरी कोड में ही व्यक्त किए जाते हैं, यानी केवल जीरो और एक में का उपयोग करके। निर्देशों के एक सेट के अनुसार इन अंकों या उन संयोजनों की गिनती, तुलना, हेरफेर करके इसकी मेमोरी में एक digital कंप्यूटर प्रौद्योगिकी, ठीक है, औद्योगिकी प्रक्रियाओं को नियंत्रित नियंत्रित करने और मशीन को संचालन को विनियमित, है ना, विनियमित करने जैसे कार्य कर सकता है। बड़ी मात्रा में व्यावसायिक डेटा का विश्लेषण और व्यवस्थित करना और वैज्ञानिक अनुसंधानों में गतिशील प्रणालियों, उदाहरण के लिए वैश्विक मौसम पैटर्न और रासायनिक प्रक्रियाओं के लिए व्यवहार का अनुकरण करे। तो आपको ये पढ़ के ये समझ में आया कि जो कंप्यूटर थे वो आपके लैंग्वेजेस को नहीं समझते थे, वो आपके जो बटन आप प्रेस कर रहे हो उसको नहीं समझ रहा, वो सिर्फ उनके अंदर प्रोग्राम फीड है जो बाइनरी नंबर के हिसाब से वो समझते हैं, और जो प्रोग्राम बनते हैं वो बाइनरी नंबर ज़ीरो एक पर ही प्रोग्राम किए जाते हैं, उसी पर डेवलप किए जाते हैं। ठीक है, तो आप जैसे इसमें बता रहा है कि आप चाहे कोड दबाओ, चाहे आप प्रतीक दबाओ, अक्षर दबाओ, परिमाण दबाओ, ये जो भी आप प्रेस करोगे बटन, वो आपका ज़ीरो और वन के हिसाब से ही निर्देश सेट करता है। जैसे कि गिनती करना, फिर ये मेमोरी भी digital कंप्यूटर की प्र, जो प्रक्रिया होती है उनको नियंत्रित करती है। ठीक है, जैसे कि इन्होंने बताया इसका उदाहरण कैसा होता है, जैसे कि अनुवैज्ञानिक अनुसंधान में डाटा को विश्लेषण करने के लिए, मौसम पैटर्न में, रासायनिक प्रक्रियाओं के लिए, इन सब के लिए किसका यूज़ किया जाता है, आपका आपका digital कंप्यूटर का इस्तेमाल किया जाता है। आगे पढ़ते हैं कि अंग्रेज़ी में लिखी गई सभी सामग्रियों को बाइनरी भाषा में बदल दिया जाता है और इस प्रकार कंप्यूटर मनुष्य एक दूसरे के साथ संवाद करते हैं, उस वाली भाषा में जी क्या करता है, आपको आंसर दे देता है। ठीक, digital कंप्यूटर उपकरणों का एक वर्ग है जो जानकारी को अलग-अलग रूप में संसाधित करके समस्याओं को हल करने में सक्षम है। ये डेटा पर काम करता है। किस पर काम करता है? डेटा आप जो उसको दोगे ना, वो उस पर काम करता है, जिसमें परिमाण, अक्षर, प्रतीक शामिल हैं जो बाइनरी कोड में व्यक्त किए जाते हैं, यानी केवल दो या मतलब दो, जैसे कि ज़ीरो और एक का उपयोग करके। निर्देशों के एक सेट के अनुसार इन अंकों या इन या उनके संयोजनों की गिनती, तुलना, हेरफेर करके इसकी मेमोरी में एक digital कंप्यूटर औद्योगिक प्रक्रियाओं को नियंत्रित करने और मशीनों के संच संचालन को विनियमित करने जैसे कार्य कर सकता है। बड़ी मात्रा में व्यावसायिक डेटा का विश्लेषण, समझ में आ रहा है, व्यवसायिक बिजनेस।
डेटा विश्लेषण करने और व्यवस्थित करना और वैज्ञानिक अनुसंधान में गतिशील प्रणालियाँ, उदाहरण के लिए वैसे मौसमिक पैटर्न, रासायनिक प्रक्रियाओं के लिए इसका यूज़ किया जाता है। एक विशिष्ट digital कंप्यूटर सिस्टम में चार बुनियादी कार्यात्मक तत्व होते हैं। कौन-कौन से चार चीज़ें होती हैं आपके digital वाले कंप्यूटर में? आपके चार चीज़ें कौन होती हैं? एक तो इनपुट उपकरण, मुख्य मेमोरी, नियंत्रण और अंकगणित तर्क इकाई। ये चार चीज़ें होती हैं। आपने इनपुट और आउटपुट उपकरण हो गए जो भी इनपुट और आउटपुट के लिए लगते हैं, मेमोरी हो गई, फिर उसके बाद नियंत्रण करा, प्रोसेसिंग हुई ना, सीयू हो गया और एएलयू हो गया। कई उपकरणों में किसी एक का प्रयोग कर कंप्यूटर में डेटा और प्रोग्राम निर्देश को दर्ज करने, प्रोसेसिंग ऑपरेशन के परिणामों तक पहुंचना प्राप्त पहुँच प्राप्त करने के लिए किया जाता है। ठीक है, कहीं कहीं के कुछ और चीज़ों को नहीं बनाया जाता, पर digital में ये चार चीज़ें हैं काम करती हैं, इनपुट, आउटपुट, आपका कंट्रोल यूनिट और एएलयू मतलब अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट। सामान्य इनपुट उपकरणों में कीबोर्ड और ऑप्टिकल स्कैनर शामिल हैं। आउटपुट डिवाइसों में प्रिंटर, मॉनिटर शामिल हैं। कंप्यूटर द्वारा अपनी इनपुट यूनिट से प्राप्त जानकारी मुख्य मेमोरी में या यदि तत्काल उपयोग के लिए नहीं है तो सहायक स्टोरेज डिवाइस में संग्रहित की जाती है। नियंत्रण इकाई उचित अनुक्रम में मेमोरी से निर्देशों का चयन करती है और इन्हें कॉल करती है उचित कमांड का उचित इकाई तक कॉल उचित इकाई तक पहुंचाती है। यह इनपुट और आउटपुट डिवाइसों को विभिन्न ऑपरेटिंग गति को अंकगणित तर्क इकाई एएलयू के साथ सिंक्रोनाइज मतलब सुकोड़ देती है, है ना, ताकि संपूर्ण कंप्यूटर सिस्टम के माध्यम से डेटा को उचित आवाजाही सुनिश्चित हो सके। मतलब ये कहना चाह रहा है कि digital कंप्यूटर होता है, इसमें अर्थमेटिक का जो काम होता है कि जो मतलब अर्थमेटिक तरह आपका जो काम होता है ऑपरेटिंग सिस्टम में कि जो आपने डाटा कोई डिलीट कर दिया तो ये अपने आप इस चीज़ों को सुकोड़ लेता है ताकि संपूर्ण जो सिस्टम है वो उसकी चीज़ें रखी जा सके, सेव की जा सकें और मतलब गतिशील बन गतिशीलता बनी रहे, सुनिश्चित हो सके। एएलयू आने वाले डेटा को अत्यधिक उच्च गति पर संसाधित करने के लिए करने के लिए चयनित अंकगणित तर्क एल्गोरिथम निष्पादन करता है। इन आ, कई मामलों में नैनो सेकेंड एक सेकेंड के अरबे हिस्से को क्या कहते हैं, नैनो के सेकेंड कहते हैं। एक सेकेंड के अरबा हिस्सा, एक अरबा हिस्से को क्या कहेंगे आप, नैनो सेकेंड कहेंगे। मैं मेमोरी नियंत्रण एएलयू मिलकर अधिकांश digital कंप्यूटर सिस्टम का केंद्रीय प्रसंस्करण मतलब सीपीयू बनाते हैं। ठीक है, इतनी स्पीड से बनाते हैं मतलब नैनो सेकंड से। जबकि इनपुट आउटपुट डिवाइस और सहायक भंडारण इकाइयाँ परिधीय उपकरण बनाती हैं। परिधि मतलब एक बस के रूप में कार्य करता है, इनपुट आउटपुट ये सब जुड़े रहते हैं एक दूसरे से। digital कंप्यूटर के घटक कौन कौन है, तो घटक अभी अपन पढ़ते आ रहे हैं, input device, output device, CPU और आपका एएलयू जिसको अपन हिंदी में कहते हैं अंगत यंत्र। ठीक, उपयोगकर्ताओं को सामान्य डिवाइस को डेटा प्रदान करता है।
जिसे इनपुट के रूप में जाना जाता है। यह मूल रूप से उपकरण सिस्टम से जुड़ा होता है, जिसे हम कीबोर्ड माउस जैसा अपन जानते हैं। इनपुट डिवाइस उपयोगकर्ताओं से इनपुट लेते हैं और इसे बाइनरी भाषा में परिवर्तित कर देते हैं, जिसे कंप्यूटर द्वारा समझा जा सकता है और इसे सम जिससे इसे समझना आसान हो जाता है। सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट यह क्या काम करता है? उपयोगकर्ताओं द्वारा प्रदान किया गया इनपुट कुछ परिभाषा अनुक्रम का उपयोग करके आंतरिक रूप से संसाधित किया जाता है। आपको यहाँ पर शब्द तो याद करना पड़ेंगे, देखो जो शब्द इसमें आ रहे हैं वो आपको समझना पड़ेंगे। थोड़ी सी हिंदी भी इसमें थोड़ा अच्छी ही है, मतलब काफ़ी अच्छी हिंदी है, जो सिंपल लैंग्वेज है वो नहीं है। ठीक, सीपीयू सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट है, जिसे कंप्यूटर का मस्तिष्क कहा जाता है, क्योंकि यह पूरे कंप्यूटर सिस्टम को नियंत्रित करता है। तो बचपन वाली बात हो गई। एक बार जब उपयोगकर्ता कीबोर्ड या माउस जैसे इनपुट डिवाइसों के माध्यम से इनपुट प्रदान करता है तो उसे सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट में संसाधित किया जाता है। जैसे आपने क्या किया, इनपुट डिवाइस से आपने इनपुट दिया तो ये कहाँ चला गया, आपका सीपीयू में चला गया। निर्देश सीपीयू में प्रोसेसिंग होने के बाद आउटपुट के माध्यम से आपको मिल जाएगा। सीपीयू में संसाधित किया जाता है। यह पहले मेमोरी से निर्देश प्राप्त करता है और फिर निर्णय लेता है कि क्या करना है। इसलिए सीपीयू सभी गणना भागों को निष्पादित करता है और इन्हें आउटपुट डिवाइसों पर भेजता है। सीपीयू के अंदर अलग अलग घटकों घटक होते हैं, इनकी अलग अलग जिम्मेदारियां होती हैं, जैसे कि एएलयू है, सीयू है, है ना, और आपका सीपीयू है, उसके अंदर आपका प्रोसेसर है, फ़ैन है, सबके अपने अपने यूजेस हैं। एएलयू मतलब अंकगणित तर्क इकाई इसको कहते हैं, का मुख्य रूप यह है कि यह सभी अंकगणितीय और गणितीय गणनाएं करता है, जिसमें जोड़ घटाव गुणा भाग शामिल हैं। कंट्रोल यूनिट क्या करता है, आपकी सब चीज़ों को कंट्रोल करता है। कंट्रोल यूनिट कंट्रोल यूनिट का कार्य यह है कि यह मुख्य रूप से डेटा को सीपीयू से और सीपीयू तक ले जाने की अनुमति देता है और एएलयू द्वारा किए गए संचालन का प्रबंधन करता है। भेजे गए सभी निर्देशों को चुन चुना, डिकोड और विश्लेषण किया जा सकता है। इसके बाद यह तदनुसार इनपुट आउटपुट निर्देशों को भेजता है। मेमोरी क्या काम करती है, मेमोरी वही आपका स्टोर करने का काम करेगी। इस भाग का उपयोग मुख्य मेमोरी के रूप में डेटा को स्टोर करने के लिए किया जाता है और इसे आंतरिक मेमोरी का नाम दिया जाता है। आंतरिक मेमोरी को कोई कई स्थानों में विभाजित किया गया है। बहुत सारे विभाग बताए गए हैं मेमोरी के, इंटरनल स्टोरेज, एक्सटर्नल स्टोरेज, फिर उसके अंदर भी एस स्टोरेज, फिर डी स्टोरेज, बहुत सारे हैं। विभाजित किया गया है जो निर्देशों को संग्रहित करते हैं। इनमें से प्रत्येक स्थान का एक अद्वितीय पता और उसका आकार समान है। आकार तो क्या होता है, समान होता है, पर हर एक का पता अलग अलग होता है। इसे अद्वितीय पते इसे अद्वितीय पते के साथ, इसे अद्वितीय पते के साथ कंप्यूटर सम, आ, साथ कंप्यूटर की संपूर्ण मेमोरी स्थान को खोजे बिना मेमोरी में संग्रहित डाटा को पढ़ेगा। जब कोई भी प्रोग्राम चलाया जाता है तो डेटा आंतरिक मेमोरी में संग्रहित किया जाएगा और यह निष्पादन तक रहेगा। इसे इंटरनल मेमोरी रैम या यानी रैम के नाम से जाना जाता है। मतलब ये जब तक रहेगा आपका, जब तक कि आपने का कंप्यूटर बंद ना हो जाए। इसको बोलते हैं रीड ओनली, मतलब रैंडम एक्सेस मेमोरी। ठीक है, आगे चलते हैं। इसमें आउटपुट डिवाइस क्या करता है कि एक बार प्रोसेसिंग पूरी हो जाने पर इनपुट के आधार पर आउटपुट उपयोगकर्ता को प्रदर्शित किया जाता है। आउटपुट डिवाइस वे उपकरण हैं जो कंप्यूटर से जुड़े होते हैं, कंप्यूटर से जुड़े होते हैं और बाइनरी डेटा को उस भाषा में परिवर्तित करते हैं जिसे मनुष्य समझते हैं। कुछ सामान्य आउटपुट डिवाइस जैसे कि मॉनिटर, प्लॉटर, ये सब आपके क्या होते हैं, आउटपुट डिवाइस होते हैं। ठीक, चलो तो digital कंप्यूटर के उपकरण कौन-कौन से हैं? तो digital कंप्यूटर एक उदाहरण उपकरण है जिसमें वांछित आउटपुट प्राप्त करने के लिए प्रोग्राम की आवश्यकता होती है। यह विभिन्न प्रकार के डेटा को उत्पन्न करने, संग्रहित करने और संसाधित करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक तकनीक का उपयोग करते हैं। जो आज अपन कंप्यूटर चला रहे हैं ये वही कंप्यूटर हैं और वही कंप्यूटर का इसमें बताया गया है। डिवाइस के आधार पर और का प्रकार के आधार पर इन डिजिटलों digital कंप्यूटरों को चार श्रेणियों में वर्गीकृत किया है। देखिए ये क्वेश्चन आपका पूरा पूरा आता है कि मेन फ्रेम और मिनी और मेन फ्रेम और सुपर कंप्यूटर। ये आकार के आधार पर अपन अभी ये उद्देश्य के आधार पर पढ़ा बारहवां, और अभी अपन कौन पढ़ रहे हैं, कार्य के आधार पर अभी पढ़ रहे हैं। अपन ये वाला क्वेश्चन पूरा पढ़ेंगे अभी बड़ा बड़ा, मतलब इसको पूरा डिटेल में पढ़ेंगे। माइक्रो कंप्यूटर वाले को भी ये पूरा एक आता है आपका कि ये साइज़ के आधार पर, ठीक है, आकार के आधार पर कंप्यूटर कितने प्रकार के होते हैं, तो चार प्रकार के होते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। तो अभी तो यहाँ थोड़ा थोड़ा समझ लेते हैं। जैसे कि माइक्रो कंप्यूटर सबसे छोटा माइक्रो होता है, तो ये एक माइक्रो कंप्यूटर वास्तव में महँगा नहीं है और यह सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट और इनपुट आउटपुट डिवाइस के रूप में एक माइक्रो प्रोसेसर के साथ आता है। मतलब इनपुट आउटपुट भी आएंगे और माइक्रो प्रोसेसर के साथ आता है। इन कंप्यूटरों को आमतौर पर पर्सनल कंप्यूटर कहा जाता है। जो आजकल अपन यूज़ कर रहे हैं उनको पर्सनल कंप्यूटर कहा जाता है। इन कंप्यूटरों को और इसके उदाहरण को जैसे कि आई वी एम पी सी है, पर्सनल कंप्यूटर है ना, एप्पल का भी आता है और आजकल डेल और एचपी के भी आपने देखे होंगे जो आप घर पे चलाते हैं। उसके बाद आता है मिनी कंप्यूटर। तो मिनी कंप्यूटर को मध्य श्रेणी के, मध्यम श्रेणी के कंप्यूटर के रूप में जाना जाता है, जिसमें एक या एक से अधिक प्रोसेसर होते हैं। वे मल्टी प्रोसेसिंग का समर्थन करते हैं, मतलब एक से ज़्यादा प्रोसेसिंग कर सकते हैं, जिसका अर्थ है कि एक या अधिक प्रोसेसर दिए गए कार्य को करने के लिए सामान्य कंप्यूटर मेमोरी और अन्य आवश्यक परिधीय उपकरण को साझा करते हैं, बांट सकते हैं। मिनी कंप्यूटर का उपयोग आमतौर पर लेन देन को संसाधित करने, फाइलों को प्रबंधन करने, डेटाबेस संसाधित प्रबंधित करने के लिए किया जाता है।
ठीक है, अब आता है मेन फ्रेम। मेन फ्रेम कंप्यूटर आमतौर पर बड़े आकार के कंप्यूटर होते हैं जिनका उपयोग मुख्य रूप से बड़ी मात्रा में डेटा संग्रहित करने और प्रसंस्करण मतलब कि मेमोरी के लिए किया जाता है। ये अपनी उच्च स्तर की विश्वसनीयता के लिए जाना जाता है। इन मशीनों को उपयोग एक ऐसे संगठन द्वारा किया जाता है जिसके लिए बड़ी गणनाओं के लिए गणना और ग्राहक सांख्यिकी जैसे महत्वपूर्ण अनुप्रयोगों की आवश्यकता होती है। इसके लिए बड़ी मात्रा में डेटा प्रोसेसिंग की आवश्यकता होती है इसके लिए, क्योंकि इसका डाटा जो होता है बहुत बड़ा होता है, इसका आकार बड़ा होता है। इसमें जैसे रेलवे के डाटाज हैं, आपके ट्रेन के डाटा हैं, बस के बसेस के डाटा हैं, ये सब इसके अंदर एरोप्लेन के डाटा हैं। इसमें आपके डाटा सब किस कंप्यूटर में रखे जाते हैं? मेन फ्रेम कंप्यूटर के अंदर। सबसे कंप्यूटर तेज कंप्यूटर सुपर कंप्यूटर माना जाता है। सुपर कंप्यूटर बहुत महंगे होते हैं और दुनिया के सबसे तेज कंप्यूटरों में ये उपलब्ध हैं। इन कंप्यूटरों में हज़ारों प्रोसेसर होते हैं जो प्रति सेकंड अरबों मतलब खरबों अरबों खरबों क्या होते हैं, गणनाएँ करते हैं। इसलिए अब तक ज्ञात सबसे तेज माना जाता है। सुपर कंप्यूटर का उपयोग बड़े पैमाने पर उन उद्योगों में, उन संगठनों में किया जाता है जिन्हें बड़े पैमाने की गणना की आवश्यकता होती है, जो बहुत सारी स्पीड से कैलकुलेशन करते हैं उनके लिए ये आवश्यकता होती है। डिजिटल कंप्यूटर को उदाहरण जो और भी हैं, जैसे कि नोटबुक है, पर्सनल लैपटॉप है, नोटबुक है, है ना, स्मार्टफोन, टैबलेट, डिजिटल वजन वजन मापने की मशीन है, हवाई अड्डे पर के शोक में चेक करके हैं, शौचालय टेलर मशीन एटीएम है, हवाई अड्डे में चेक नहीं करते वो भी डिजिटल मशीन है, डिजिटल वजन मापने वाली मशीन भी डिजिटल है। तो बहुत सारी मशीनें आती हैं, बहुत सारे आपके ये उदाहरण है। लैपटॉप, मोबाइल हैं, ये भी डिजिटल कहलाता है ना। अब आता है क्वेश्चन नंबर मतलब तीसरा पार्ट का मतलब हाइब्रिड कंप्यूटर। तो हाइब्रिड कंप्यूटर कौन कौन से कहलाते हैं? वे कंप्यूटर जो आपके एनालॉग कंप्यूटर, एनालॉग और प्लस आपके डिजिटल, है ना, डिजिटल कंप्यूटर, ये दोनों को मिलाकर बनाए जाते हैं, वो हाइब्रिड कंप्यूटर कहलाते हैं। मतलब हाइब्रिड में डिजिटल वाले भी काम किए जा सकते हैं और आपके जो दूसरा है आपका एनालॉग कंप्यूटर, उसके भी काम किए जा सकते हैं। तो हाइब्रिड कंप्यूटर कंप्यूटर की एनालॉग और डिजिटल विशेषताओं को मिश्रित करने की अपनी क्षमता के जाने जाते हैं। लाभों में ये लाभों में एक ही इकाई के भीतर एनालॉग और डिजिटल दोनों गणनाओं में उपलब्धता और कुशलता का प्रसंस्करण गति शामिल है। मतलब दोनों काम ये कर सकते हैं। एक हाइब्रिड कंप्यूटर को उसके अनुप्रयोग के क्षेत्र और प्रसंस्करण आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए व्यक्तिगत रूप से डिज़ाइन और एकीकृत किया जाता है। मतलब इसको बनाया जाता है, डिज़ाइन किया जाता है, वो उन दोनों को ध्यान में रखे कि इसमें एनालॉग का भी काम किया जा सकता है और इसमें आपका डिजिटल का भी काम किया जा सकता है। हाइब्रिड कंप्यूटर का निर्माण इस तरह से किया जाता है कि इसके घटक डिवाइसों को तेज और सटीक बनाते हैं। हालांकि हाइब्रिड सिस्टम हाइब्रिड कंप्यूटर के समान नहीं है, यह भौतिक मशीनरी है जो परिभाषित करती है। भौतिक ये कि कंप्यूटर इकाई हाइब्रिड है या नहीं। हाँ, कोई और हाइब्रिड सिस्टम आमतौर पर केवल एनालॉग टू digital कन्वर्ट्स का उपयोग करते हैं। बहुत सारे हाइब्रिड होते हैं, वो एनालॉग से digital बदलते हैं और digital से एनालॉग में बदलते हैं। हाइब्रिड कंप्यूटर एक ऐसा कंप्यूटर इसका उद्देश्य एनालॉग और digital दोनों कार्य करना, सुविधाएँ प्रदान करना होता है। ये मैंने पहले बता दिया आपको। एक संयुक्त या हाइब्रिड कंप्यूटर मॉडल विकसित करने के एक लक्ष्य एक लक्ष्य कार्यात्मक उपकरण तैयार करना जो दोनों कंप्यूटर प्रणालियों के सबसे लाभकारी पहलुओं को शामिल करता है। उपकरण के एनालॉग घटक के विभेदक समीकरणों के प्रभावी प्रसंस्करण के लिए जिम्मेदार हैं, जबकि कंप्यूटर के digital हिस्से में सिस्टम में सिस्टम से संबंधित तार्किक संचालन को संबोधित करने के लिए जिम्मेदार है। मतलब ये कहना चाह रहा है कि जितने भी आपके यहाँ पर कंप्यूटर पे यहाँ पर आपके जैसे कि विभेदक मतलब घटाव हो रहा है, समीकरण हो रहे हैं, ये सॉल्व हो रहा है, ये सब आपका जो digital वाला जो हिस्सा है वो वाला तार्किक करने के लिए है, वो ही जिम्मेदार इसमें रहेगा जो लॉजिकल वाली चीज़ें होंगी। हाइब्रिड कंप्यूटर की जैसे कि सिंपल से परिभाषा समझ लें तो हाइब्रिड कंप्यूटर एक ऐसा कंप्यूटर है जिसका उद्देश्य एनालॉग और digital दोनों कार्यों और सुविधाएँ प्रदान करना होता है। संयुक्त या हाइब्रिड कंप्यूटर मॉडल विकसित करने के लिए लक्ष्य ये वही वाला जो अपन ने अभी यहाँ तक पढ़ लिया था, जिम्मेदार नहीं है, जबकि कंप्यूटर digital से हिस्से सिस्टम में संबंधित तार्किक संचालन संबोधन करने के लिए जिम्मेदार है। क्योंकि digital कंप्यूटरों में आता है ए एल यू, तो ए एल यू में क्या होगा, इसमें जितने भी कंप्यूटर आएंगे आपके सारे कंप्यूटर आपके जो इस लॉजिक तरीके से नापते हैं वो सब आपके digital में आएंगे। देखिए कौन कौन से आएंगे, जैसे कि स्पीडोमीटर, ठीक है, जो गाड़ियों में रखा जाता है स्पीडोमीटर है ना, एक हाइब्रिड कंप्यूटर है जिसका प्रयोग कार की स्पीड मेज़र करने के लिए किया जाता है। दूसरा क्या आता है आपका, दूसरा आता है थर्मोमीटर, यह भी हाइब्रिड कंप्यूटर, इसका इस्तेमाल हॉस्पिटल में मरीजों के तापमान के लिए किया जाता है, ठीक है। तीसरा इसमें दिया नहीं है। अब आता है हाइब्रिड कंप्यूटरों के प्रकार। बड़ा इलेक्ट्रॉनिक हाइब्रिड कंप्यूटर 1960 और 1980 के बीच बड़े इलेक्ट्रॉनिक हाइब्रिड कंप्यूटर बनाने के लिए सेकंड ऑपरेशन एम्पलीफायरों का उपयोग किया गया था, ठीक है। बहुत सारे तो ऑपरेशन लगे थे इसमें और कई हज़ारों एप्लीकेशन एम्पलीफायरों का उपयोग किया गया था। अपने अपने हाइब्रिड डिज़ाइन के कारण ये कंप्यूटर व्यापक श्रेणी के अंतर समीकरणों को हल कर सकते थे। मतलब जिस हिसाब से ये डिज़ाइन किए गए थे तो ये बहुत सारे समीकरणों को वहाँ पर हल कर सकते थे, सॉल्व कर सकते थे। सामान्य प्रायोजन मतलब सामान्य उद्देश्य हाइब्रिड कंप्यूटर, सामान्य उद्देश्य हाइब्रिड कंप्यूटर कई अनुप्रयोगों के लिए नियोजित कर सकते थे और कई मुद्दों को हल कर सकते थे जो सामान्य वाले थे। अधिकांश सामान्य उद्देश्य वाले हाइब्रिड कंप्यूटर कभी अंशकालिक हाइब्रिड कंप्यूटर या हाई स्पीड ऑपरेशन करते थे। मतलब जो सामान्य थे ना वो भी कई कई बहुत कार्य कर जाते थे, ठीक। विशेष प्रयोजन आपको जो पर आप पर्पस के लिए बनाया जाएगा तो फिर तो वो काम करेगा ही। तो पर्पस जो विशेष उद्देश्य हाइब्रिड कंप्यूटर हैं उनके कार्यक्रम मौजूदा समस्या को समाधान करने के लिए पूर्व निर्धारित होते थे। मतलब पहले से बने होते थे कि ये समस्या है तो ये वाले कंप्यूटर पर अपन को इस वाले विशेष उद्देश्य कंप्यूटर पर सॉल्व करना है। परिणाम विश्लेषक है, जैसे कि फंक्शन है, नियंत्रक है या सब सिस्टम सिमुलेटर है, जैसे कार्य करने के लिए भौतिक प्रणाली के भीतर एम्बेडेड या मतलब एम्बेडेड मतलब जुड़े हुए थे, थे। ये आपका यहाँ पर कंप्यूटर है, इसमें दोनों है। इसका आपका एनालॉग भी है और इसमें digital है। तो इस प्रकार से आपकी जो क्वेश्चन था इनपुट मतलब कि हाइब्रिड, एनालॉग और digital, ये तीनों कार्य के आधार पर ये आपको यहाँ पर समझा दिए। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो, समझ में ना आए, आपको सिर्फ एक बार वीडियो देखने के बाद एक बार और देखना है, जिससे आपको अच्छे से दिमाग में सेट हो जाए। तो ये आपका माखनलाल यूनिवर्सिटी है उसके लिए और जो अन्य एग्ज़ाम है उनके लिए आपके ये वीडियो सफिशेंट है। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो से। Thanks for watching.